अस्सलाम वालेकुम। एक साहब फरमाते हैं कि मुझे बचपन में किसी ने एक बात कही थी जिसके लिए मैं मरते दम तक उनका मशकूर रहूँगा। उन्होंने कहा था कि जब तुम्हें किसी की कोई बात बुरी लगे, गुस्सा दिलाए, तो कभी भी उस वक्त उस बात का जवाब ना देना, बल्कि अगले दिन जवाब देना। वो साहब आगे कहते हैं कि मुझे उस वक्त बात समझ ना आई, लेकिन ये बात मैंने अपने जहन में बिठा ली। फिर जब मैं बड़ा हुआ तो उस बात पर अमल करना शुरू कर दिया। मैं गुस्सा दिलाने वाली बात का फ़ौरन जवाब ना देता, बल्कि अगले दिन पर छोड़ देता। लेकिन फिर अगले दिन मुझे ये एहसास हो जाता कि अरे वो बात तो थी ही बहुत फजूल, वो तो जवाब देने के काबिल ही ना थी। फिर मुझे समझ आई कि दरअसल वो बुज़ुर्ग ने मुझे गुस्से के वक्त उस लम्हे खामोश रहना सिखाया था। वो साहब कहते हैं कि मैं सारी ज़िंदगी उनका मशकूर रहूँगा, यानी उनका शुक्रगुज़ार रहूँगा। मेरे दोस्तों, आज psycology भी तो यही कहती है कि इंसान के जिस्म में गुस्सा दिलाने वाले हार्मोन्स सिर्फ 12 मिनट तक एक्टिव रहते हैं। बस उन 12 मिनटों में हमें खुद पर काबू करना होता है। तैश या गुस्से को हमें अपने आप पर हावी नहीं होने देना होता है। आप भी गुस्सा आने के वक्त 10 से 12 मिनट बर्दाश्त कर लें। सच कहती हूँ, मेरी इस नसीहत पर अमल करके देखें, इंशाअल्लाह आप भी मुझे दुआएं ही देंगे। अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा हम सबको अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।